दोस्तों पंजाब को आखिरी ओवर में केवल सात रन बनाने थे, लेकिन उनके हाथ में दो विकेट बाकी थे और तो और उनका मेन बल्लेबाज भी आउट हो गया था और ये मैच पूरी तरह फंस गया था। लेकिन एक चमत्कार के बाद पंजाब की टीम ने इस मैच में एक काफी रोमांचक जीत दर्ज करी। जी हां दोस्तों, आईपीएल का इक्कीसवां मुकाबला पंजाब किंग्स और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम के बीच लखनऊ के एकाना स्टेडियम में खेला गया, जहां दोस्तों इस रोमांचक मैच में शिखर धवन की जगह सैम करन कप्तानी कर रहे थे और उन्होंने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी चुनी और लखनऊ की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ उनसठ रन बनाए थे आठ विकेट के नुकसान पर, जहां के एल राहुल ने इस मैच में कप्तानी पारी खेलते हुए छप्पन गेंदों में आठ चौके एक छक्के की मदद से चौहत्तर रन बनाए थे, जहां उनके अलावा कोई बल्लेबाज इस मैच में बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाया था और यही वजह थी कि लखनऊ की टीम ने इस मैच में एक अच्छा स्कोर नहीं खड़ा करा था। जहां के एल राहुल ने मैच खत्म होने के बाद कहा था कि हमने दस से पंद्रह रन इस मैच में कम बनाए। हालांकि इस मैच में पंजाब के कैप्टन यानी सैम करन ने तीन विकेट चटकाए थे तो रबाडा को भी दो विकेट हाथ लगी थी। और जब इसके बाद पंजाब की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो उनकी शुरुआत इस मैच में लखनऊ से भी बेहद खराब रही थी, क्योंकि दोस्तों उनके शुरुआती दोनों ओपनर सत्रह रन के स्कोर पर आउट हो गए थे और बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे मैथ्यू शॉर्ट भी चौंतीस रन बनाकर पवेलियन लौट चुके थे और इस मैच में पंजाब की हालत बेहद ही खराब हो चुकी थी। लेकिन एक तरफ से सिकंदर रजा ने इस मैच में अपनी पारी को आगे बढ़ाया और उन्होंने इस मैच में अपने चौंतीस गेंदों में पचास रन पूरे कर लिए थे, जहां दोस्तों सिकंदर रजा जिम्बाब्वे के पहले खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने आईपीएल में पचास रन बनाए हैं। हालांकि दोस्तों जब पंजाब को ये मुकाबला जीतने के लिए तीन ओवरों में केवल तेईस रन बनाने थे, तभी रवि बिश्नोई ने अठारहवें ओवर में कमाल की गेंदबाजी करते हुए सिकंदर रजा को आउट कर दिया और इसके बाद पूरा मैच फंस गया था। जी हां दोस्तों, सिकंदर रजा इकतालीस गेंदों में संतावन रन तो बनाकर आउट हो गए थे, लेकिन रवि बिश्नोई की कमाल की गेंदबाजी के बाद ये मैच पूरी तरह फंस गया था और आखिरी दो ओवरों में पंजाब को ये मैच जीतने के लिए बारह रन बनाने थे और उन्नीसवां ओवर मार्क वुड डालने आए, जहां मार्क वुड के इस ओवर में टोटल तेरह रन चले गए थे, लेकिन उन्होंने हरप्रीत बरार को आउट कर दिया था और इसके बाद पंजाब को आखिरी ओवर में ये मुकाबला जीतने के लिए केवल सात रन बनाने थे, लेकिन दोस्तों उनके हाथ में भी केवल दो विकेट बाकी थे और उनका मेन खिलाड़ी भी आउट हो चुके थे। लेकिन दोस्तों इस मैच में शाहरुख खान पंजाब की उम्मीदों को बरकरार रखे थे और आखिरी ओवर रवि बिश्नोई करने आए, जहां बिश्नोई की शुरुआत की दो गेंदों पर उन्होंने दो रन भागे और अब चार गेंदों पर पंजाब को तीन रन बनाने थे, तभी तीसरी गेंद पर शाहरुख खान ने शानदार चौका जड़कर इस मैच में पंजाब को दो विकेटों से जीत दिलवा दी। और दोस्तों पंजाब की टीम ये मुकाबला काफी करीबी अंतर से जीती है, जहां शाहरुख खान ने इस मैच में दस गेंदों में तेईस रन बनाकर not out रहे। और इस जीत के बाद पंजाब को काफी ज्यादा फायदा हुआ है, क्योंकि पंजाब की टीम पॉइंट्स टेबल में छह अंकों के साथ चौथे नंबर पर पहुंच गई है। तो लखनऊ की टीम पहले भी दूसरे नंबर पर थी और अब भी दूसरे नंबर पर बरकरार है। तो पहले नंबर पर राजस्थान की टीम है, जो चौथे नंबर पर गुजरात की टीम है।